वेलकम है मेरी यूट्यूब फैमिली और इससे जुड़े हर एक भाई बहन का एक बार फिर से आपके अपने A one educational hub online YouTube study platform पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए ईवीएस के टॉप क्वेश्चन लिए हैं और ख़ास बात यह है कि प्रीवियस ईयर यानी 2014 सीटेट के एग्जाम पेपर से ईवीएस पोर्शन से मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में सिलेक्ट किए हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, 135 प्लस का टारगेट है और एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन का नोट्स बनाइएगा, वीडियो को अच्छे से वॉच कीजिएगा। तो, तो वीडियो को दोस्तों शुरू करेंगे और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर शानदार क्वेश्चन है, मधुबनी चित्रकला के बारे में सही कथन चुनिए। आपको सही स्टेटमेंट बताना है। पहला स्टेटमेंट दोस्तों कह रहा है, इन चित्रों को बनाने में नील, हल्दी, फूल, पेड़ों के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल करेक्ट आपका स्टेटमेंट है। अगला स्टेटमेंट दोस्तों कह रहा है कि इन चित्रों में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पंछी, मछलियां आदि दिखाए जाते हैं। बिल्कुल करेक्ट, ये भी आपका स्टेटमेंट है। और फिर कह रहा है यह लोक कला जो लोक चित्रकला है बहुत पुरानी है। सही बात है, बिल्कुल करेक्ट बात है। इसका नाम मधुबनी नामक स्थान के नाम पर पड़ा है। जी बिल्कुल, ये भी आपका स्टेटमेंट सही है। मधुबनी नामक एक जगह है, उसके नाम पर इस चित्रकला का नाम पड़ा है। और फिर डी स्टेटमेंट कह रहा मधुबनी जो है राजस्थान का अति प्रसिद्ध जिला है। तो दोस्तों ये राजस्थान का नहीं जिला है, ये कहाँ का जिला है दोस्तों? बिहार का। बिहार का एक अति प्रसिद्ध जिला है। तो इसमें से आपके स्टेटमेंट कौन से राइट हो जाएंगे? ए, बी और सी। और ऑप्शन आपका कौन सा राइट हो जाएगा? Fourth option is correct option. ठीक है, ए, बी और सी। बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन आपके सामने है रेगिस्तानी ओंक के बारे में सही कथन चुनिए। पहला स्टेटमेंट कह रहा है यह पेड़ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। बिल्कुल आपका करेक्ट स्टेटमेंट है। अगला स्टेटमेंट दोस्तों कह रहा है यह एक विशेष प्रकार का पेड़ है जिसकी जड़ें टहनियों से लटकती हैं। ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है, जड़ें टहनियों से नहीं लटकती हैं। अगला स्टेटमेंट कह रहा है इस पेड़ की जड़ें जमीन से उस गहराई तक जाती हैं जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाएं, यानी बहुत ज़्यादा गहराई तक इसकी जड़ें दोस्तों जाती हैं। तो ये भी स्टेटमेंट ट्रू है। अगला स्टेटमेंट कह रहा है इस पेड़ के तने में पानी जमा होता है। इस पेड़ के तने में पानी जमा होता है और स्थानीय लोग पतले पाइप का उपयोग करके इस पानी को पीते हैं। करेक्ट बिल्कुल स्टेटमेंट है। तो स्टेटमेंट कौन से दोस्तों करेक्ट है? ए और फिर सी और डी। इसमें देखते हैं ए सी डी कौन है। आपका सेकेंड वाला जो ऑप्शन है ए सी और डी करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे। और आपको अगर ये थर्टी नंबर की क्लास है, अगर और पिछली क्लास चाहिए हो तो आप जाके प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहां से आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगी। तो दोस्तों अबू धाबी के विषय में सही कथन चुनना है आपको। आपको चार स्टेटमेंट दिए गए हैं। तो ये कहाँ की राजधानी दोस्तों? संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई की राजधानी है, ये बात हमें पता है। ठीक है, अबू धाबी।
अब क्या कह रहा है, यह रेगिस्तानी इलाके में है, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट आपका ऑप्शन है। अगला कह रहा है अबू धाबी में पानी पेट्रोल से महंगा है, ये भी बात बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ स्टेटमेंट राइट हो जाएगा बी वाला। और फिर सी वाला कह रहा है यहाँ की स्थानीय भाषा अरबी है, ये भी आपका स्टेटमेंट ट्रू है। अगला कह रहा है अबू धाबी की मुद्रा यानी जो हमारे यहाँ अपने भारत में रुपए बोली जाती है, करेंसी कहने का मतलब अबू धाबी की करेंसी को दिनार कहते हैं, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। अबू धाबी यानी जो संयुक्त अरब अमीरात है उसकी जो करेंसी है वो दोस्तों याद भी रखिएगा दिरहम है। क्या दिरहम है, ये बात याद रखिएगा आप सब लोग, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा राइट हो जाएगा, ए बी और सी स्टेटमेंट राइट है, तो ए बी सी यानी आपका फोर्थ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ए बी और सी स्टेटमेंट राइट है। बढ़ेंगे अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, बहुत शानदार क्वेश्चन, धुआंधार तरीके से सॉल्व करेंगे। मृत सागर क्या है, मृत सागर कहाँ है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना मृत सागर कहाँ है। स्टेटमेंट देखेंगे दोस्तों क्या है, ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला होता है, ये रॉन्ग है आपका स्टेटमेंट, जहरीला नहीं होता है पानी। बी अगर स्टेटमेंट की बात करें, बी ऑप्शन की बात करें तो क्या है, ऐसा सागर जो सभी महासागरों व सागरों से ज़्यादा नमकीन है, बिल्कुल करेक्ट आपका यही वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फिर भी हम अगला देख लेते हैं, ऐसा सागर जिसमें ज्वार भाटे बहुत तीव्र गति से आते हैं, यह रॉन्ग हो जाएगा। फिर ऐसा सागर जिसमें जहाज चलाना खतरनाक हो सकता है, जी नहीं, बिल्कुल बिल्कुल नहीं खतरनाक होता, तैरना बहुत आसान होता है क्योंकि लवणता ज़्यादा पाई जाती है। सबसे ज़्यादा नमक अगर कहीं पाया जाता है तो मृत सागर में पाया जाता है, और ये कहाँ है दोस्तों, इजराइल में है, ठीक है, इजराइल देश में मृत सागर है। तो ऑप्शन फिलहाल कौन सा राइट हो जाएगा, B option is correct option. बढ़ेंगे अगला देखेंगे क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन बहुत शानदार, पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते हुए, चर्चा करते समय किसी छात्र ने कहा मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना बहुत पसंद है। अगला क्या कह रहा है, जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है हम पास के किसी होटल में जाकर लिंग हु फेन खा, खाते हैं, यह छात्र कहाँ का हो सकता है। अब देखिएगा ये जो लिंग हु फेन है ये एक प्रकार का दोस्तों डिश है, व्यंजन है, ठीक है, और ये व्यंजन सांप से बनाया जाता है, सांप के मांस से। और कहाँ का फेमस व्यंजन है तो दोस्तों असम या हांगकांग या ओडिशा या अरुणाचल प्रदेश। तो कहाँ का फेमस जो व्यंजन हो जाएगा ये कहाँ का हो जाएगा दोस्तों, option B correct option Hong Kong का हो जाएगा। शानदार तरीके से पूरे वीडियो को अच्छे से वॉच करेंगे और एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन तैयार करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ऐसी क्लासेस मैं आपको हर दिन प्रोवाइड करवाता हूँ। आपकी ईवीएस हो या मैथ हो, दोनों आपकी बराबर चलती हैं। वीडियो को भी दोस्तों लाइक कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए।
पहला स्टेटमेंट कह रहा है जिन जानवरों के बाहरी कान हो, कान व शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चे देते हैं। एक चीज मैं आपको बता दूं, जिनके दोस्तों कान दिखते हैं, दिखते हैं वो देते हैं बच्चे, जिनके कान दिखते हैं वो बच्चे देते हैं, और जिनके कान नहीं दिखते हैं हमें वो सारे अंडे देते हैं। ठीक है, तो अब देखेंगे पहला स्टेटमेंट, जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल होते हैं वो बच्चे देते हैं। क्या मैंने बताया जिनके कान दिखते हैं वो बच्चे देते हैं, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है। अगला कह रहा है जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते वे अंडे देते हैं। ये चीज़ मैंने अभी बताई, अभी बिल्कुल बताई कि जिनके कान नहीं दिखते हैं वे अंडे देते हैं। ये दो ऑप्शन आपके राइट हो गया। अब देखिएगा यहाँ सारे दो दो ऑप्शन ही दिए गए हैं, तो कौन सा राइट हो जाएगा दोस्तों? ए और बी वाला, यानी फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बाकी के दोनों आपके रॉन्ग हो जाएंगे। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या कह रहा है, कुछ जानवर रात में जागते हैं, ये जानवर हर चीज को जिन रंगों में देखते हैं वे रंग कौन से हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पूछा गया। वो जो रात में जागते हैं जानवर, उनको हर चीज किस रंग में दिखाई देती है, तो डायरेक्ट आप लगाएंगे ब्लैक एंड व्हाइट, यानी काला और सफेद। Option C is correct option. बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में सत्य कथन चुनिए। हाथी गदले पानी में खेलना पसंद करते हैं। स्टेटमेंट फर्स्ट है, गदले पानी यानी दोस्तों कीचड़ वाले पानी में खेलना पसंद करते हैं क्योंकि इससे इनके शरीर को ठंडक पहुंचती है। स्टेटमेंट बिल्कुल दोस्तों ट्रू है। अधिकांश हाथी दिन में लगभग 10 घंटे आराम करना और सोना पसंद करते हैं। ये भी आपका क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। यही तो रॉन्ग स्टेटमेंट है, 10 घंटे आराम करना और सोना नहीं पसंद करते हैं। अगला स्टेटमेंट दोस्तों है, 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन लगभग 200 केजी हो जाता है। बिल्कुल करेक्ट आपका ये स्टेटमेंट है। अगला स्टेटमेंट कह रहा है अधिकांश बड़े हाथी एक दिन में लगभग 100 किलोग्राम पत्ते या झाड़ियां खा लेते हैं। बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। 1, 3 और आपका जो डी है यानी फोर्थ वाला वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ए, सी और डी कहाँ है आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पोचमपल्ली एक गांव है या गांव एक विशेष प्रकार के कपड़े की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है और इसे भी क्या बोलते हैं, पोचमपल्ली। यानी दोस्तों कपड़े की जो बुनाई होती है उसे पोचमपल्ली ही बोलते हैं, उसे पोचमपल्ली ही कहते हैं। यह गांव निम्नलिखित में से किसका भाग है? ऑप्शन ए केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। तो दोस्तों यह जो गांव है वो आंध्र प्रदेश के अंतर्गत आता है, आंध्र प्रदेश में। और अगर वर्तमान में क्या है, अगर आपसे तेलंगाना ऑप्शन में आ जाए तो तेलंगाना भी आपका हो सकता है, क्योंकि अब जो है जिस वक्त ये एग्जाम में आया था तब ये आंध्र प्रदेश था और आज आंध्र प्रदेश कट करके तेलंगाना बन चुका है नया स्टेट, तो तेलंगाना भी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन लेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है, कोई भी पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है तो यह पक्षी कौन सा हो सकता है? शकरखोरा, कलचिड़ी, कौवा या फाख्ता। तो दोस्तों ऊंची डाल पर, ऊंची डाल पर घोंसला बनाने वाला पक्षी होता है कौवा, ठीक है। और ऐसा पक्षी जो घोंसला नहीं बनाता है और दूसरे के घोंसले में अंडे देता है, यानी कौवे के घोंसले में वो कोयल होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की पढ़ाई का एक प्रमुख उद्देश्य क्या है? यानी जो प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पढ़ाई जाती है उसका उद्देश्य क्या है? आपका पहला जो ऑप्शन है वो कह रहा है विषय की मूल संकल्पनाओं की गहन समझ विकसित करना। दोस्तों गहन समझ विकसित करना, बच्चे में गहन समझ कहाँ से आप विकसित कर देंगे? तो ये आपका मुझे सही नहीं लग रहा है, ऑप्शन ए गलत है। अगले स्तर के अध्ययन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना, ये कुछ सही है आपका ऑप्शन। फिलहाल हम आगे देखते हैं कक्षा की पढ़ाई। कक्षा की पढ़ाई को शिक्षार्थी के विद्यालय से बाहर के जीवन से संबंधित करने में सहायता करना या आपका स्वतंत्र रूप से हस्तसिद्ध क्रियाकलापों को करने का कौशल अर्जित करना। तो सबसे परफेक्ट जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। कौन सा? Option C is correct option. ये वाला ऑप्शन आपका सबसे ज़्यादा इसमें बेस्ट है। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन लेंगे, ब्रेल लिपि के बारे में नीचे दिए गए कथनों का अध्ययन कीजिए। तो स्टेटमेंट दोस्तों आपको पहला दिया गया है, ब्रेल को मोटे कागज पर बिंदु बनाकर लिखा जाता है, उभरे हुए बिंदु होते हैं, बिल्कुल करेक्ट आपका स्टेटमेंट है। यह लिपि आठ बिंदुओं पर आधारित होती, जी नहीं, ये जो लिपि है दोस्तों वो छः बिंदुओं पर आधारित होती है, तो ये वाला आपका स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। अगला क्या, बिंदुओं की पंक्तियां किसी नुकीले औजार से बनाई जाती हैं, बिल्कुल करेक्ट आपका स्टेटमेंट है। इसे उभरे हुए बिंदुओं पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है, ये भी आपका करेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि ये ब्लाइंड पर्सन के लिए बनाई गई लिपि है जिसे लुइस ब्रेल ने बनाया था। तो आपके तीन आपके स्टेटमेंट जो हैं ए, सी और डी करेक्ट हो जाएंगे। ए, सी और डी यानी ऑप्शन फर्स्ट जो होगा वही राइट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है मधुमक्खी पालन के विषय में सही कथन चुनिए। स्टेटमेंट पहला कह रहा है मधुमक्खी पालन करने का सबसे अच्छा समय जनवरी से मार्च तक है, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि मधुमक्खी पालन का सबसे अच्छा समय मैंने अपने कई वीडियो में बताया दोस्तों, अक्टूबर से अक्टूबर से दिसंबर तक होता है। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। अगला कह रहा है लीची के फूल मधुमक्खियों को लुभाते हैं, बिल्कुल ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला दोस्तों क्या है, अगला स्टेटमेंट कह रहा है मधुमक्खी पालने और उनके द्वारा उत्पादित शहद का भंडारण करने के लिए बक्सों की आवश्यकता होती है, बिल्कुल करेक्ट आपका स्टेटमेंट है। अगला क्या कह रहा है, मधुमक्खियों के लिए मीठा घोल बनाने के लिए चीनी खरीदी जाती है, बिल्कुल आपका करेक्ट स्टेटमेंट ये भी हो गया। तो statement B, C and D are correct statement, B C D, B C D यानी थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ेंगे अगला देखेंगे दोस्तों, अगला क्या है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्तों कह रहा है शालिनी ने कक्षा चार यानी क्लास फोर्थ के विद्यार्थियों को विज्ञान केंद्र दिखाने के लिए यानी साइंस सेंटर दिखाने के लिए शैक्षणिक भ्रमण जो टूर था उन्होंने टूर की एक योजना बनाई और अब बताना है आपको नीचे दिया गया कौन सा सामान्य निर्देश इस भ्रमण के लिए अप्रासंगिक है। ठीक है, कौन सा अलग है।
ऑप्शन आपका ए कह रहा है प्रदर्शन के समय अपनी अपनी शंकाओं अपनी शंकाओं के विषय में प्रश्न पूछना, यानी स्टूडेंट को अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी उसे समझने में कुछ रह गया तो वो पूछ सकता है, ये बात तो आपकी परफेक्ट है। बी ऑप्शन कह रहा है अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना, तो यही आपका जो है वो बेकार की बात है, क्योंकि जा कहाँ रहे हैं शैक्षणिक भ्रमण पर और वहाँ दिन भर का बस्ता लेकर जाना, इस बात का कोई मतलब नहीं है, तो यही आपका अप्रासंगिक है, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। बाकी के सारे सही हैं। अपने साथ नोटपैड ले आना, यानी चीज़ों को लिखना, ऑब्जर्व करना और लिखना, बिना मुझे सूचित किए कहीं ना जाना, यानी टीचर को बिना बताए कहीं नहीं जाना, इसमें ये सारे सही हैं, बस यही एक अलग है। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे, और आज के इस वीडियो का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस पाठचर्या में होना चाहिए। अच्छी पाठचर्या में क्या होना चाहिए, प्राथमिक स्तर की ईवीएस जो है उसमें क्या होना चाहिए, पाठ के अंत में अधिक अभ्यास प्रश्न सम्मिलित करना चाहिए। ये तो आपका रॉन्ग हो जाएगा। अधिक से अधिक प्रश्न सम्मिलित करना ये प्राथमिक स्तर के बच्चे के लिए ये हो ज़्यादा सही नहीं लग रहा। अगला दोस्तों क्या है, अपने आसपास को, को खोजने के अवसर प्रदान करना, करेक्ट है बिल्कुल, ये वाला आपका स्टेट जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। संकल्पनाओं की विस्तृत व्याख्या पर अधिक एकाग्रता, ये बच्चा तो कर नहीं पाएगा, एकाग्रता संकल्पनाओं की विस्तृत व्याख्या नहीं कर पाएगा दोस्तों, बच्चे प्राथमिक स्तर के बच्चे ये नहीं कर सकते। अगला क्या है, पदों की यथार्थ परिभाषा पर अधिक बल देना, ये भी आपका रॉन्ग हो जाएगा। सही क्या हो जाएगा, option B is correct option दोस्तों। तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।